क्रिकेट विश्व कप 2023 की टॉप 4 रेस में pakistan और न्यूजीलैंड के लिए afghanistan की हार का क्या मतलब है? ग्लेन मैक्सवेल ने यादगार पारी खेली और ऑस्ट्रेलिया मंगलवार को मुंबई में afghanistan पर सनसनीखेज जीत के साथ क्रिकेट world cup 2023 के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाली तीसरी टीम बन गई है। दो सौ बयानवे रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए कई बार की विश्व विजेता ऑस्ट्रेलिया टीम महज इक्यानवे रन पर सात विकेट गंवाकर मुश्किल में दिख रही थी। हालांकि मैक्सवेल ने क्रिकेट विश्व कप के इतिहास में किसी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज द्वारा पहला दोहरा शतक लगाया, क्योंकि पैट कमिंस के साथ उनकी साझेदारी निर्णायक साबित हुई। परिणाम स्वरूप ऑस्ट्रेलिया के 12 अंक है और अपने आखिरी मैच में चाहे जो भी हो वह स्टैंडिंग में तीसरे स्थान पर रहेगा। हालांकि इस नतीजे से चौथे स्थान के लिए दौड़ तेज हो गई है। हार का मतलब है कि afghanistan 8 अंकों के साथ छठे स्थान पर है, चौथे स्थान पर मौजूद न्यूजीलैंड और पांचवें स्थान पर मौजूद pakistan के बराबर। ग्रुप चरण में तीनों टीमों का एक-एक मैच खेलना है और नतीजों के आधार पर इन सभी के पास अभी भी क्रिकेट विश्व कप 2023 सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने का मौका है। यदि तीनों टीमें pakistan, न्यूजीलैंड, afghanistan अपने-अपने मैच जीत जाती है तो दौड़ का फैसला नेट रन रेट से किया जाएगा, क्योंकि उन सभी के 10 अंक होंगे। फिलहाल बेहतर एनआरआर के कारण न्यूजीलैंड को फायदा है। तीनों टीमों का हार का मतलब ये भी होगा कि एनआरआर खेल में आ जाएगा। भारत फिलहाल 16 अंक के साथ तालिका में शीर्ष पर है, जबकि दक्षिण अफ्रीका 12 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर है। रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम का अंक तालिका में शीर्ष पर रहना तय है, लेकिन अगर दक्षिण अफ्रीका afghanistan के खिलाफ अपना अंतिम मैच हार जाता है तो ऑस्ट्रेलिया उन्हें पछाड़ सकता है। इस रिपोर्ट में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और देखते रहिए Reporter Ji। धन्यवाद।